आज हम बनाएँगे बहुत ही चटपटे खट्टे आम की चटनी, जिसे आप बहुत ही कम चीज़ों से आसानी से घर पे बना लेंगे। इस वीडियो को देखने के बाद आम की चटनी को बनाना आपको बिल्कुल बच्चों का खेल लगेगा, इसलिए इसे आप पूरा देखिए। तो चलिए इस चटनी को बनाना शुरू करते हैं। इस चटनी को बनाने के लिए हमें आम चाहिए, तो आम छोटा या बड़ा हो दोनों से ये चटनी बनाई जा सकती है। तो सबसे पहले आप क्या करें कि आम को पानी में डालकर छोड़ दें कुछ देर के लिए, ताकि इसमें जो लहर है वो निकल सके, काफ़ी हद तक लहर कम हो जाता है। उसके बाद आप क्या करें कि पीलर की सहायता से इसके ऊपर वाले पार्ट को थोड़ा अंदर से छीलें, ताकि जो सॉफ्ट पार्ट है वो निकल सके। पीलर से छीलने के बाद भी अगर थोड़ा सा हरा पार्ट रह जाए तो उसे भी हटा दें, इससे हमारी चटनी सॉफ्ट बनेगी। आम की चटनी तो सभी की फेवरेट होती है, इसे हर घर में कुछ न कुछ ऊपर नीचे करके अलग-अलग बनाया जाता है, यानी इसमें कुछ मटेरियल अपने हिसाब से डालते हैं, आप अपने हिसाब से डालिएगा। आम के बीज को निकाल लेने के बाद आप क्या करें कि इसे छोटे-छोटे पीस में काट लें, जैसा मैंने इस तरह से काटा है। इसके बाद आपको इसे साफ़ पानी से धो लेना होगा। आम में जो हो दूध होता है और काले-काले स्टार्च होते हैं, इसे आपको दो तीन पानी से साफ़ कर लेना है। मैंने इसे काफ़ी हद तक साफ़ कर लेने के बाद इसे दो तीन पानी से धो लिया है और इसे दूसरे प्लेट में रख लेंगे ताकि इसमें जो पानी है वो बाहर का पानी ना रहे। और मैंने यहाँ पे कुछ और चीज़ें ली हैं, एक एक करके मैं आपको बता देती हूँ। तो सबसे पहले मैंने इसमें तीन से चार लाल मिर्च लिया है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ कि ये ज़्यादा तीखा वाला मिर्चा नहीं है, इसकी तीखेपन को बढ़ाने के लिए मैंने चार हरी मिर्च भी ली है और दो लहसुन की कलियों को लिया है, जिसे छीलकर अलग-अलग कर लिया था। और इन सारी चीज़ों को हम एक जगह ले लेंगे और सिलवट्टे पर पीसेंगे। आपको मिक्सर में पीसने का तरीका भी बता दूँगी कि इसे किस तरह से पीसना। मेरे गांव में तो चटनी सिलवट्टे पे ही पीसी जाती है। कहा जाता है कि सिलवट्टे का टेस्ट जो है अलग आता है और मिक्सर का अलग। फिर भी हर घर में तो मिक्सर ही होता है, सिलवट्टा बहुत कम लोग इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इसे जो चलाना होता है वो सबको नहीं आ पाता। जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि सबसे पहले लहसुन और मिर्ची को हमने पीसा है क्योंकि इसे महीन पीसना होता है, उसके बाद ही आम को कूचना पड़ता है। अगर आप इसे मिक्सर में पीसना चाहते हैं तो सबसे पहले आप क्या करें कि मिर्ची और लहसुन को गर्म पानी में फुला दें और उसके बाद सबसे पहले मिर्ची और लहसुन को पीसें। ऐसा मैं इसलिए कह रही हूँ ताकि मिर्ची में जो बीज होता है वो भी अच्छी तरह से पिस जाते हैं, महीन पिस जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे लहसुन और मिर्ची को पीस लेने के बाद आम को कुचट दिया। और कुचटने के बाद इसे हम दरदरा पीसेंगे, ज़्यादा महीन नहीं करेंगे क्योंकि आम दरदरा ही अच्छा लगता है। आप मिक्सर में भी इसी तरह से पीसें।
अगर आप भी मेरी तरह सिलबट्टा इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप भी इसी तरह से मेंटेन करके पीसें। बारीक ज़्यादा नहीं करना है और ना ज़्यादा मोटा रखना है, इसे बिल्कुल मेंटेन में रखना है। तो मैंने जो है इसे पीस लिया और इसे एक प्लेट में इसे इस तरह से सर्व भी कर दिया है। इसमें कुछ चीज़ें और हम डालेंगे। तो मैंने यहाँ पे अपने स्वाद के अनुसार आधा चम्मच नमक डाला है और हम इसमें सरसों का तेल डालेंगे एक चम्मच। इसमें जो झांझ होता है, सरसों के तेल में एक अपना झांझ होता है जो इस चटनी में बहुत ही गजब का फ्लेवर देता है। जब आपके पास आम कम हो तो इसकी क्वांटिटी को बढ़ाने के लिए खीरे को कचट कर डाल सकते हैं। जिस वक्त आम मैं कुचट रही थी उसी टाइम आप खीरे को भी कचट कर डाल सकते हैं। ये बहुत ही मज़े का बनता है, यानी मैं बता नहीं सकती कि मेरे घर में ये कितना पसंद किया जाता है। जब भी कुछ हल्का फुल्का खाना बना होता है तो इस चटनी के साथ दाल चावल सब्ज़ी हो भी तब भी इस चटनी को बहुत मिस किया जाता है। यानी इस चटनी के बिना तो मेरे यहाँ खाना नामुमकिन है। जब भी आम का सीज़न होता है इस चटनी को याद किया जाता है और सालों साल इसे बनाकर मैं स्टोर कर लेती हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर मेरे चैनल पे आप नए आए हैं तो चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के कोई पैसे नहीं लगते, ये बिल्कुल फ्री में होता है।